नमस्ते, राधे राधे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि केंद्र सरकार के द्वारा National Scholarship Portal का जो है शुरुआत किया गया है, जिसके माध्यम से बहुत सारे ऐसे स्टेट होते हैं, बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट होते हैं जिसके माध्यम से प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का जो है बेनिफिट आपको दिया जाता है। तो अभी जो है पोर्टल में बड़ी बदलाव किया गया है और पोर्टल पे जो भी फॉर्म को भरना चाहते हैं उनको जो एक छोटा मोटा रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके रिगार्डिंग भी हम जानकारी देंगे। साथ ही साथ 2024-25 सेशन के लिए जो भी आपका फॉर्म है वो कब से शुरू होने वाले हैं, इस स्कॉलरशिप के माध्यम से आपको जो है कौन-कौन से स्कॉलरशिप का जो है बेनिफिट मिलता है, पोर्टल पे किस तरह से सभी जानकारी को आप चेकआउट कर सकते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले आपको जो है National Scholarship Portal पे आने के लिए scholarship dot G O V dot in आपको सर्च करना होगा, या फिर आप अपने गूगल को ओपन करेंगे और सर्च करेंगे easy to net dot com. First में आपको जो है easy to net dot com का ऑफिशियल यहाँ पे वेबसाइट देखने को मिलेगा, जिसको यहाँ से ओपन करना है। यहाँ पे जो एक सर्च का बटन मिलेगा जिस पे आपको सर्च करना है एन एस पी, ठीक है। इतना सर्च करेंगे तो आप देखेंगे तो एन एस पी का जो और नया वाला पोर्टल जो लॉन्च किया गया है उसकी सभी जानकारी यहाँ पे दी गई है, जैसे कि NSP scholarship के रिगार्डिंग। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट का जो है लिंक मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे तो आप एन एस पी पोर्टल पे यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको मेक श्योर कर लेना है कि अगर आपको इस पोर्टल पे फॉर्म भरना है तो आपको जो है ओ टी आर करना होगा। ओ टी आर करने की जानकारी आप यहाँ पे देखेंगे तो अनाउंसमेंट वाले बटन पे जाकर स्टूडेंट वाले बटन पे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बोला गया है कि पोर्टल जो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी कि ओ टी आर के लिए यहाँ पे लाइव किया गया है, जिसके माध्यम से कोई भी स्टूडेंट अगर एन एस पी से स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना चाहता है तो उसको जो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन क्या होता है, थोड़ा सा इसके बारे में आपको हम जानकारी दे देते हैं। देखिए, कोई भी व्यक्ति इस पोर्टल पर किसी प्रकार का कोई भी स्कॉलरशिप का फॉर्म भरेगा तो उसको जो है सबसे पहले एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। उस रजिस्ट्रेशन में कुछ बेसिक जानकारी उसको देना होगा और उसके बाद किसी प्रकार का किसी भी स्कॉलरशिप का वो अपने फ्यूचर में भविष्य में फॉर्म को भरना चाहेगा तो उसी ओ टी आर में जो यूजर आईडी पासवर्ड मिलेंगे उससे लॉगिन करके फॉर्म को भर लेगा। बार बार जो उसको अलग अलग एकेडमिक ईयर के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करना होगा, एक बार ही रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। बाकी यहाँ बताया गया है कि जो भी आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन है यानी कि ओ टी आर है 2024-25 के लिए पूरी तरह से रिक्वायर्ड है। अगर आप ओ टी आर नहीं करते हैं तो 24-25 के लिए अपना जो फॉर्म है वो नहीं भर सकते हैं। बाकी यहाँ पे नीचे बताया गया है कि जिन्होंने पहले जो है रजिस्ट्रेशन किया हुआ था NSP पोर्टल पे, उनको जो है एक मैसेज गया होगा जिसमें उनका जो भी एक रेफरेंस नंबर मिला होगा, उसके माध्यम से अपना जो फेस ऑथेंटिकेशन है वो करके अपना जो OTR है उसको क्रिएट कर सकते हैं। अब दोनों पे हमने जो है डिटेल्स में बात किया था किस तरह से करना है, दोनों के लिए हमने वीडियो बनाया था, वीडियो आई बटन में है जिसको जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे 2024-25 के लिए बहुत ही जल्द आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे शुरू किए जाएंगे। हालांकि अभी जो है शुरू नहीं किए गए हैं, लेकिन बताया गया है कि 24-25 के लिए बहुत ही जल्द आपका एप्लीकेशन फॉर्म शुरू होगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म शुरू होगा, ठीक है, फॉर्म को भरेंगे, लेकिन इसमें कौन-कौन से स्कॉलरशिप का जो है बेनिफिट मिलता है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि डॉट डॉट दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि स्कीम वन एस NSP का जो बटन दिया गया है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी प्रकार के स्कॉलरशिप चलती है ना उसकी जानकारी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि कौन-कौन जो है स्कॉलरशिप का बेनिफिट यहाँ पे आप ले सकते हैं, उसका डेट क्या रहेगा, सभी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया हुआ है, साइट थोड़ा सा स्लो काम कर रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो जो भी National Scholarship Portal पे स्कीम चलते हैं उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले स्कीम की हम बात करें तो department of empowerment of person with disability, यानी कि जो भी विकलांग लोग होते हैं उनके लिए स्कीम चलता है। इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बारे में जो है पूरी स्पेसिफिकेशन आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं कि कौन लोग इसका बेनिफिट ले सकते हैं। कोई आपके मन में सवाल है तो इस सवाल की जानकारी आप यहाँ पे ले सकते हैं। बाकी इनका एप्लीकेशन फॉर्म जब शुरू होगा उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें जो है तीन प्रकार के स्कीम चलते हैं, प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक और टॉप क्लास एजुकेशन। तो तीनों के लिए जो है आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे, जब आपका पोर्टल शुरू होगा तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन का भी एक आपको स्कॉलरशिप दिया जाता है, जिसमें सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत जो भी स्कॉलरशिप होता है, जो भी कॉलेज के और यूनिवर्सिटी के जो भी छात्र होते हैं, यानी कि जो भी विश्वविद्यालय या फिर कॉलेज के छात्र होते हैं, उनको यहाँ पे बेनिफिट दिया जाता है, जो कि राज्य सरकार के द्वारा एक मेरिट लिस्ट आता है जिसमें नाम आने के बाद आपको जो है फॉर्म को भरना होता है। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के लिए भी स्कॉलरशिप यहाँ पे चलता है, जिसमें देखेंगे कौन लोग फॉर्म को भर सकते हैं, किस तरह से इसका जो स्पेसिफिकेशन है उसको आप यहाँ पे चेकआउट कर लेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ देख सकते हैं कि माइनॉरिटी अफेयर के लिए भी यहाँ पे स्कॉलरशिप चलता है, जिसमें pre matric, matric cum means scholarship हो गया, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप हो गया, कई सारे जो स्कॉलरशिप का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। फिर यहाँ पे department of school education and literacy का भी आपको स्कॉलरशिप देखने को मिलता है, जिसमें national means cum merit scholarship का जो है बेनिफिट दिया जाता है। किसको मिलता है इसकी जानकारी आप यहाँ पे चेकआउट कर लेना, सभी का जो है हम क्लिक करके नहीं दिखा सकते हैं, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर का भी यहाँ पे स्कॉलरशिप चलता है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप आपको बेनिफिट मिलता है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि prime minister scholarship for central armed forces के जो भी लोग होते हैं उनको यहाँ पे देखने को मिलता है। फिर यहाँ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के लिए भी स्कॉलरशिप यहाँ पे चलता है, जिसमें prime minister scholarship prime scheme for ministry of railways के द्वारा यहाँ पे के लिए दिया जाता है। All India council for technical education के लिए भी स्कॉलरशिप आपको दिया जाता है, जिसमें देख सकते हैं कि विश्वनाथ स्कॉलरशिप स्कीम हो गया, ठीक है।
सक्षम स्कॉलरशिप स्कीम हो गया, फिर यहाँ पे प्रगति स्कॉलरशिप स्कीम हो गया, गर्ल्स स्टूडेंट के लिए मिलता है, यहाँ पे स्वनाथ स्कॉलरशिप स्कीम हो गया। इस तरह से देखेंगे तो कई सारे जो है डिपार्टमेंट के अंदर जो है स्कॉलरशिप चलाया जाता है, जिसका बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हैं। उसके बाद देखेंगे यूजीसी का भी स्कॉलरशिप आपको देखने को मिलता है, जिसमें national scholarship for post graduation graduate studies के लिए यहाँ पे आपको मिलता है। और Ishan Uday special scholarship scheme for N E R के लिए आपको देखने को मिलता है। फिर यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल के लिए आपको स्कॉलरशिप चलता है। Ministry of social justice empowerment आप देखेंगे तो इसमें आपको स्कॉलरशिप का बेनिफिट मिलता है। फिर इसका भी आप चेकआउट कर सकते हैं, central sector scholarship for top class education for SC student, यानी कि जो भी एससी स्टूडेंट होते हैं उनको टॉप क्लास एजुकेशन पे जो स्कॉलरशिप मिलता है। फिर यहाँ ministry of labour and empowerment आप देखेंगे, उसके बाद ministry of labour and employment भी स्कॉलरशिप का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो इसमें जो है कई सारे स्कॉलरशिप का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो मैंने जो है पूरी स्कॉलरशिप का बेनिफिट के बारे में आपको जानकारी दे दिया है, कौन कौन से स्कॉलरशिप का जो बेनिफिट आप ले सकते हैं। अब आप आकर खुद से यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि उसका स्पेसिफिकेशन क्या है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ ही डाउनलोड होगा, जिसमें सभी इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि कौन लोग फॉर्म को भरेंगे, किस तरह से उनको बेनिफिट मिलता है, कौन से कोर्सेज पर बेनिफिट मिलता है। तो ये जो है सभी अगर हम डाउनलोड करके दिखाएंगे तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है। तो आपको जो है खुद से आकर यहाँ पे चेक करना होगा, ठीक है। तो बाकी अगर आप 2024-25 के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ओटीआर कर लेना है। ओटीआर कैसे करना है उसके बारे में थोड़ा सा आपको हम जानकारी दे देते हैं। यहाँ पे अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना जो भी आधार नंबर है उसके माध्यम से अपना जो ओटीआर है वो कर सकते हैं। बाकी जिन्होंने पहले से फॉर्म फिलअप किया हुआ है, और जैसे कि एनएसपी का जो पोर्टल है वहाँ पे पहले से अपना रजिस्ट्रेशन किया हुआ था, उनको जो एक मैसेज गया था इस प्रकार का मैसेज जिसमें रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा, उसके माध्यम से इनका जो एक मोबाइल एप्लीकेशन आता है NSP OTR, उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। वहाँ पे अपना जो भी रेफरेंस नंबर है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह को डालकर अपना जो भी फेस ऑथेंटिकेशन होता है, जो आधार फेस आरडी होता है, उसको भी इंस्टॉल करके आप यहाँ पे अपना कर सकते हैं। मैंने उसके लिए वीडियो बनाया था, वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक बार आप ओटीआर कर लेंगे तो ओटीआर नंबर का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो डालेंगे, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था उसको डालकर आप यहाँ पे लॉगिन करके जो भी स्कॉलरशिप का बेनिफिट है आप यहाँ पे उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर नया है, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन के मोबाइल पर, रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करके यहाँ पे अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने जो है सभी इन्फॉर्मेशन बता दिया हुआ है। 2024-25 के लिए बहुत ही जल्द आपका पोर्टल खुलने वाला है, तो अभी तक आपने ओटीआर नहीं किया हुआ है तो ओटीआर जरूर कर लीजिएगा। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। अगर आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।